जेहन दोस्तों स्वागत थे आपका हमारी यूटूब चैनल में आज के वीडियो में एक नियूज लेकर आये हैं देखिए वच्चेतर मादमेक सिक्षक भरती एक एक नियूजे की सेकंड कांसिलिंग का रोस्टर जारी हो गया है और यहां पर 475 पदों पर भरती होगी जेहां दोस्तों यहां पर देख लेते हैं पूरा क्या है सिक्षक पात्ता परिच्छा 2018 की मेरिट की आधार पर प्रिदेश के सरकारी स्कूलों में वच्चे मादमेक सिक्षकों की भरती जी पिरकिरिया जारी रही है इस बार अब सिक्षवाग और जन जातिये कारे विभाग उच्चे तर मादमेक सिक्षक पद के लिए जॉइंट काउंसलिंग की जाएगी और राज्य सासन ने सौंबार को सेकंड काउंसलिंग के लिए पदों का रोष्टर जो है जारी कर दिया गया इसके इसकोल सिक्षवाग के दायरे में आने वाले स्कूलों में उच्चे मादमेक सिक्षकों की 2750 पदों पर भरती की जाएगी जन जातिये कारे विभाग के स्कूलों में उच्च मादमेक सिक्षकों की 1325 पदों पर भरती की जाएगी इस तरह एकुल 475 पदों परवर्टी होगी पहली कांसलिंग दोनों भागों ने अलग अलग की थी और मार्च 2019 में इसकुल सिक्षा भाग ने कांसलिंग की थी रोश्टर जारी करने के साथ बताया गया कि रिक्त पदों की संख्या में बदलाव किया सकता है पदों की संख्या यहां पर देखे और आंगी क्या है पदों की संख्या कम अबरदी की जा सकती है और वहीं अन्द पिछड़ा भर्ग के संबन्द में हाई पोर्ट के अंतरम नेर्लाई के अंसार 14 प्रतिशत की सीमा निउप्त आदेश जारी किये जाएंगे इसकुल सिक्षावाग के अंतरगा सबसे जादा बेकेंसी बायोलोजी में हैं इसके 400 पन पर भर्टी होगी जनजाती कारवागी के इताय सबसे जादा बेकेंसी गड़त में होगी इसके 207 पदों पर भर्टी होगी वहीं मातमेक सक्षक पद के लिए रोस्टर जारी नहीं हुआ है लेकर रजेस्ट्रेशन की प्रिकरिया जारी है और यहां पर एक और न्यूज है क्या देखी इसी में कि जो रजेस्ट्रेशन की अंत्यम तारीके बाय सोले अक्टूबर तक है जो देखे उच्चतार मातमेक सक्षक भर्ती के लिए सेकंड राउंड कांस्लिंग में सामिल होने के लिए अंत्यम तारीक भी बढ़ा दी गई है जी हां पीवी द्वारा आयुजे सक्षक पार्ता परिक्षा 2018 में पात्र उमीदबार अब सोले अक्टूबर तक है रजेस्ट्रेशन कर सकेंगे सांथी दस अब यहां पर सेकंड कांस्लिंग की तो अब भरती प्रिक्रिया जो है बहुत ही जल्दी जो है शुरू होने वाली है तो इस पर का जो है यह निवस्ति तो कैसा लगए वीडियो कमेंट में जरू बता है अगर आप चैनल पर पहली बारा है तो चैनल को सब्सक्राइब करने वा ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को सेयर करें जय है